सरकार के आने पर साहब लोग होशियार खबरदार नजर आते हैं और बाकी दिनों में मनमानी करते सिस्टम चलाते हैं मुख्य मंत्री योगी अधितिनात के कुछ देर को ही सही बरेली आने की खबर भर लगने से अफसरों ने महानगर में वो सब कर डाला जो उन्हें बहुत पहले करके दिखाना चाहिए बारिश में तूटी सडकों को 15 दिन के अंदर दुरुस्त करने के निर्देश सियम योगी ने बहुत पहले ही अफसरों को जारी किये थे पी डेबलूडी मंत्री जितिन प्रसाद भी ऐसे ही आदेश निर्देश लगातार जारी करते आ रहे थे मगर बरेली में सडकों के रखरखाप और निर्मार के लिए जिमेदार अफसरों की नीन नहीं टूटी पूरा शहर बरेली गड़ों में तबदील सडकों की वज़े से परिशान नजार आ रहा था महानगर के अंदर, बाहर, हर तरफ सडकों का सत्यनाश लगातार हासे भी करा रहा था अचानक मुख्यमंत्री योगी आदितनात का बरेली कारिक्रम तै हो गया पहले सूचना यह आई थी कि सीम बरेली में रुकर विकास योजनाओं की समिक्षा करेंगे लखनव से यह संदेश आते ही अफसर जैसे नीन से जाग गए आनन फान में सडकों की गड़े भरने का काम शुरू हो गया सीम योगी की खौफ ने इतना असर दिखाया कि अफसरों ने कई सडकों पर जानलेवा हो रहे गड़े भरवा दिये हाला कि सीम योगी शहर ब्रहमण पर नहीं आये और तिशूल एरबेस पर ही करीब एक घंटा रुपकर अफसरों के साथ बैठक करने के बाद रवाना हो गए मगर बरेली शहर को उनके कुछ देर के प्रोग्राम नहीं सडकों की गड़ों से कुछ राहत जरूर दे दी बरेली महानगर की लोग ही नहीं अब जैसे गड़े भी सीम योगी को शुक्रिया बोल रहे हैं और कह रहे हैं कि हो सके तो मुखे मंत्री जी जल्दी फिर बरेली आना सीम अगली बार बरेली आएंगे तो शायद अफसर उससे पहले ही शहर को चमकाएंगे खास तोर पर बरेली की सडकों को बिल्कुल गड़ा मुक्त बनाएंगे